नमस्कार दोस्तों, पूरे भारत में प्याज के दाम लगभग 130 रुपए किलो तक हो गए हैं, कहीं 60, 70, 80 ऐसे मिला के कहीं कहीं 130 रुपए तक। कारण क्या है और कब तक प्याज सस्ता होगा उस पर हम बताते हैं आपको एकदम रियल और फैक्ट न्यूज़। पुणे, महाराष्ट्र का पुणे जो है, नासिक जो है, वो एरिया प्याज की खान कही जाती है। जी हाँ, लेकिन मुंबई में इस बार महाराष्ट्र में बारिश आखिरी लास्ट तक काफ़ी ज़्यादा रही, जिसकी वजह से बहुत सारी प्याज जो है ट्रांसपोर्टेशन में प्रॉब्लम आई। लॉकडाउन की वजह से प्याज जो है दूर दूर शहरों में जहाँ लोग लेने आते थे वो लोग खरीदने नहीं पहुँच पाए और वहाँ से आ नहीं सकी। और लोगों के पास कोल्ड स्टोरेज की उतनी समस्या नहीं होती, प्याज खेतों से ही उनके बिक जाया करता था। बारिश की वजह से बहुत प्याज खराब हुआ और बहुत प्याज जो है वो ट्रांसपोर्टेशन में भी प्रॉब्लम हुई, लॉकडाउन की वजह से भी उतना ज़्यादा प्रॉब्लम हुई लोगों को, लोग घर में कोरोना की वजह से बैठे रह गए और उतना ज़्यादा मार्केट में नहीं आ पाए। लेकिन उसके बाद आपको बता दें, बारिश ने सबसे ज़्यादा जो है रुलाया क्योंकि किसानों को, क्योंकि किसानों के पास रखने की जगह नहीं रही थी और प्याज जो है उनके पास कोल्ड स्टोरेज ना होने की वजह से जो नासिक का एरिया है, जो प्याज की खान कहा जाता है, पूरे जो महाराष्ट्र में जितनी प्याज नहीं होती उतनी केवल नासिक में होती है, वहाँ से क्या कहते हैं प्याज नहीं आ पाया अलग, इसलिए क्या कहते हैं वहाँ पे प्याज बहुत ख़राब हो गया, बहुत प्याज सड़ा, इसकी वजह से प्याज महंगा हो गया है। आखिर सरकार ने इस पर एक नियम बनाया कि सरकार जल्द ही प्याज, जो देश अच्छे प्याज के निर्यातक है उन देशों से क्या कहते हैं प्याज खरीदने की तैयारी चल रही है, जल्द ही उस देशों से प्याज इंडिया में लाया जाएगा। हालांकि अगर इंडिया की बात करें कि भारत में प्याज कब तक, जो खेतों में प्याज है उस प्याज को लेकर अगर प्याज का दाम सस्ता होने की बात करें, नवरात्र चल रहे हैं जिसमें नौ दिन तो कम से कम प्याज की खपत कम रहती है इस बार, लेकिन प्याज की दाम नवरात्र में भी बढ़ते चले जा रहे हैं। ऐसे में सरकार ने प्याज, जो प्याज के अच्छे देश हैं, जो उत्पादक देश हैं, उन देशों से कनेक्ट करने की कोशिश की है और जल्द ही प्याज वहां से लाने की कोशिश की जाएगी। और साथ ही साथ इस बारे में बता दें कि प्याज कब तक इंडिया में सस्ता होगा। जब खेत से प्याज आने की जो एक मिनिमम वो हो जाती है नासिक और जगहों पे, ठंडे जगहों पे, तो ऐसे में बता दें आपको प्याज जो है जनवरी दिसंबर से लास्ट से स्टार्ट हो जाएगा, जनवरी फरवरी तक जो है प्याज पूरी तरीके से मार्केट में जब आ जाएगा तभी सही से प्याज सस्ता होगा। या तो जो सरकार दूसरे देशों से कांटेक्ट कर रही वहाँ से अगर प्याज आ जाता है टाइम पर तो, और मार्केट में सरकार ने ये नियम भी लागू किए हैं, जो प्याज खरीदेंगे वहाँ से प्याज निर्यात होगा, उस प्याज को क्या कहते हैं मार्केट में डंप करने की कोशिश कुछ लोग करेंगे कि डंप करके उसको जैसे और महंगा हो जाए उसके बाद बेचे, तो उस पर सरकार ने रोक लगाई है कि प्याज को आपको डंप नहीं करना है, प्याज सीधे मार्केट आएगा और बिकना स्टार्ट हो जाएगा, कोई उसे स्टॉक करके नहीं रख सकता है, प्याज को सीधे मार्केट में बेचने के लिए आएगा, सरकार ने ये कहा है, मोदी सरकार ने। लेकिन ऐसे में आपको बता दें प्याज जनवरी और फरवरी तक ही सही से सस्ता हो पाएगा, क्योंकि तब इंडिया का जो प्याज, भारत में प्याज उगाया जाता है वो प्याज मार्केट में उपलब्ध हो जाएगा, तभी सस्ता होगा, क्योंकि बाहर देशों से प्याज आएगा तो उतना अच्छा रेट सस्ता नहीं हो पाएगा जितना बारिश की वजह से जो रेट महंगे हुए हैं। ऐसे ही तमाम रियल न्यूज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और देखते रहें जेडी ऑल। Thank you.